क्या वो ये कहना चाहते हैं सदियों से जो इस्लाम था वो वहशत ज़दा करने वाला है, वो दहशत फैलाने वाला इस्लाम है? तो अगर जाहिल आदमी तुम ये मान के चलते हो कि वो वहशत, तो तेरे बाप दादा परदादा जितने भी तेरी नस्लों में ऊपर तलक हुए हैं वो तो सारे जो है वहशी थे। आजकल जो है दंगाई, जो संघ परिवार के दंगाई और आतंकी लोग हैं, उनको ऐसा लगता है, चाहे वो आतंकी मीडिया वाले हों, चाहे पार्टियों वाले हों, चाहे संगठनों वाले हों, वो जितने आतंकी लोग हैं, ऐसा लग रहा है कि सबको नसीरुद्दीन शाह से ऐसे इश्क हो गया जैसे कुछ लोगों को श्री कृष्ण से। सीधी बात यह है कि जो आदमी अल्लाह के बनाए हुए इस्लाम के ज़ाब्तों पर अमल करेगा वो मुसलमानों के और मुसलमानियत के दायरे में आएगा, वो मुसलमान कहलाएगा। और जो उससे आउट होकर के जाएगा और उसकी बगावत करेगा और उसके ख़िलाफ़ कहेगा कि नहीं ऐसा होना चाहिए, तो उस वो ना तो मुसलमान है और ना ऐसे मुसलमानों की अल्लाह को ज़रूरत है।
आदाब, मैं हूं शकील अहमद और आप देख रहे हैं न्यूज़ मैक्स। नसरुद्दीन शाह का बयान काफ़ी वायरल हो रहा है और उस पर मुसलमानों ने आपत्ति दर्ज कराई है और कहीं ना कहीं नसरुद्दीन शाह को घेरने की कोशिश की जा रही है। पहले आपको याद होगा कि एक साल पहले भी नसरुद्दीन शाह का बयान आया था और उसके बाद उनको काफ़ी ट्रोल किया गया था, क्योंकि उन्होंने ये कहा था कि इन हालात में डर लगता है। शायद उसी चीज़ को ख़त्म करने के लिए अब ऐसा लग रहा है कि नसरुद्दीन शाह को ही अब मोदी से डर लगने लगा है। इसी पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार AbdurrehmanAbid साहब। आबिद साहब, पूरे बयान को अगर गौर से देखा जाए तो कई चीज़ें ऐसी हैं। सबसे बड़ी बात जिस तरह से उन्होंने कहा है कि भारत का मुसलमान और पूरी दुनिया का मुसलमान, उसको अलग करके पेश करने की कोशिश की है कि भारत का इस्लाम अलग है, दुनिया का इस्लाम अलग है।
देखिए, जमहूरियत में हर आदमी को बयानबाजी करने का अख्तियार है। जमहूरियत का एक यही बहुत बड़ा फ़ायदा है कि आदमी को उल्टा सीधा बेहुदा सही गलत जो भी बोलना है बोल सकता है। ये इसी का नाम जमहूरियत है। लेकिन बोलने से पहले जमहूरियत में भी आदमी को सौ बार ये बात सोचनी चाहिए कि मैं जो कुछ बोलने जा रहा हूँ क्या उसका ताल्लुक़ मेरी अपनी ज़ात से है या दो चार दस आदमियों से है या किसी एक कम्युनिटी से है या सिर्फ इस मुल्क से है या इस मुल्क के बाहर जो है बहुत बड़ी दुनिया से है। क्योंकि जिस तरह की जिस दायरे की बात होगी उसका उतना ही अच्छा या बुरा असर होगा।
नसीरुद्दीन शाह ने, जैसा कि आपने बताया, इशारा किया उस तरफ को, नसीरुद्दीन शाह ने एक डेढ़ साल पहले जो है, बल्कि दो साल पहले एक बयान दिया था जिसमें उसने कहा था कि अब जिस तरह से हिंदुस्तान में मॉब लिंचिंग और ये जो है घेर घेर के मारने का मुसलमानों को एक रिवाज आम हो गया है, इस सूरत हाल में अब हिंदुस्तान में डर लगने लगा है। तो उस पर पूरे संघ परिवार के तमाम मुतशद्दिद ग्रुप, जिनको हम आतंकी ग्रुप कह सकते हैं और वही कहना चाहिए चूँकि सही उनका की का परिचय जो है वही आतंकी ग्रुप हैं वो, उन्होंने जो ट्रोल किया था और जिस तरह से नसीरुद्दीन शाह को उन्होंने एक जिस तरह से वो फिल्मों में विलन का कैरेक्टर निभाते थे, उससे कई गुना ज़्यादा उनको विलन बना करके जिस तरह से पेश करना चाहा था और नक्कू बना दिया था। मेरा ख्याल से आपने सही बात कही कि अब गालिबन नसीरुद्दीन शाह ने गनीमत मौका जाना कि अफ़गानिस्तान और तालिबान के परिप्रेक्ष्य में वो अपनी उस इमेज को बदलें और जो लोग कल उनकी ज़ात के नहीं बल्कि उनके नाम के भी दुश्मन थे, और वो वही आज जो है नसीरुद्दीन शाह को सर पे जैसे बैठाए हुए हैं। नसीरुद्दीन शाह के नाम पर जो है वो ऐसी बिल्कुल उन्हें अकीदत ऐसी हो गई कि जैसे वो, माफ़ करना मुझे, मैं हिंदू भाइयों से जो ओरिजिनल हिंदू हैं उनसे माजरत के साथ कह रहा हूँ कि बिल्कुल आजकल जो है दंगाई, जो संघ परिवार के दंगाई और आतंकी लोग हैं, उनको ऐसा लगता है, चाहे वो आतंकी मीडिया वाले हों, चाहे पार्टियों वाले हों, चाहे संगठनों वाले हों, वो जितने आतंकी लोग हैं, ऐसा लग रहा है कि सबको नसीरुद्दीन शाह से ऐसे इश्क हो गया जैसे कुछ लोगों को श्री कृष्ण से या श्री रामचंद्र का नाम कुछ लोग लिया करते थे पहले। अब ये जो जय श्री राम का नारा लगाने वाले हैं, ये राम भक्त नहीं है, माफ़ करना, ये तो राम को बेचने वाले लोग हैं, राम के नाम पर ये धंधा करने वाले लोग हैं, ये तो धंधे वाले लोग हैं, इनकी गिनती किसी उसमें नहीं आनी चाहिए, संजीदा लोगों में नहीं आती ना। ये हिंदू है, ये तो हिंदुत्व के नाम पर जो है हिंदू धर्म को भी बेच रहे हैं, हिंदू धर्म के नाम पर पाखंड कर रहे हैं और नफ़रत फैला रहे हैं। चूँकि धर्म कोई भी हो, हिंदू धर्म हो, मुसलमानों का धर्म हो, इस्लाम, ईसाइयत हो, कोई और धर्म हो दुनिया का, कोई भी धर्म जो है वो इंसानों से इंसान होने की बुनियाद पर नफ़रत का सबक बिल्कुल नहीं देता, कोई धर्म नहीं देता। लेकिन आप देख लीजिए उठा करके जितने भी ये हिंदुत्व के झंडा बरदार आतंकी हैं, इनको 24 घंटे में से साढ़े तेईस घंटे सिवाय नफरत फैलाने के कोई और काम ही नहीं है। चाहे वो गोदी मीडिया में बैठे हुए दंगाई हों, चाहे वो पार्टियों में बैठे हुए दंगाई हों, आतंकी हों, चाहे वो संगठनों के नाम पर दंगा फैलाने वाले जो है दंगाई हों और आतंकी हों, उनका काम नफरत फैलाना, तो उनका जो है कोई वो नहीं है।
रहमान साहब, जिस तरह से
और आज जो है, जैसा आपने जहाँ से बात शुरू करी थी कि आज यही लोग सारे आतंकी और सारे दंगाई ऐसे आशिक हुए जा रहे हैं कि जैसे वो ओवैसी तो कहते ही हैं कि मैं लैला हूँ इनकी, लेकिन आज तो उनकी लैला ओवैसी से ज़्यादा बड़े नसीरुद्दीन शाह हो रहे हैं। ऐसे आशिक हुए जा रहे हैं उस पर कि साहब वो नसीरुद्दीन शाह ने जैसे आसमान से कोई तारा तोड़ के ला के इनके हाथ पे रख दिया हो। भैया ये काहे के लिए है ये डबल रोल, ये दोहरा कैरेक्टर किस लिए, किस लिए मोहब्बत हो रही है? सिर्फ इसलिए कि आज नसीरुद्दीन शाह ने चूंकि इस्लाम पर कीचड़ उछाला है इसलिए तुम्हें जो है वो सर का तारा बन गया, सर का ताज बन रहा है नसीरुद्दीन शाह। ये तो मेरा जवाब था इनके ताल्लुक से। अब नसीरुद्दीन शाह या उस तरह की सोच वाले जो लोग हैं उनके लिए दो बातें मैं कहना चाहूँगा। नंबर एक, इस्लाम को किसी भी ऐसे आवारा फिक्र, औबाश, अय्याश तबीयत, कल्बों के रसिया, शराबी और जुआरी कल्चर के दिलदादा, ऐसे लोगों को ना इस्लाम अपनी व्याख्या करने की इजाज़त देता है और ना इस्लाम को ऐसे लोगों की ज़रूरत है, ऐसे फॉलोअर भी नहीं चाहिए इस्लाम को। क्योंकि नसीरुद्दीन शाह कहते हैं कि हिंदुस्तान का इस्लाम और तालिबान का इस्लाम, अफ़गानिस्तान का इस्लाम और सदियों पुराना वहशी वहशत का इस्लाम, तो माफ़ कीजिएगा, क्या नसीरुद्दीन शाह ये भौंकना चाहते हैं? मैं लफ्ज़ भौंकना बहुत सोच समझ कर इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि ऐसे आदमी के लिए ये भी लफ्ज़ कम है। क्या वो ये कहना चाहते हैं सदियों से जो इस्लाम था वो वहशत ज़दा करने वाला है, वो दहशत फैलाने वाला इस्लाम है? तो अगर जाहिल आदमी तुम ये मान के चलते हो कि वो वहशत, तो तेरे बाप दादा परदादा जितने भी तेरी नस्लों में ऊपर तलक हुए हैं वो तो सारे जो है वहशी थे। वहशी दरिंदे अगर तेरे बाप दादा थे तो तू तो उनसे बड़ा वहशी दरिंदा है। तू जो है बौद्धिक और फिक्री एतबार से दरिंदा है, वहशी है। इसीलिए आज एक मजहब के खिलाफ जो है इस तरह की बेहुदा जबान बोल रहा है कि हमें सदियों का वहशी इस्लाम नहीं चाहिए। इस्लाम वो मजहब है जब अल्लाह ताला ने दुनिया में पहली शख्सियत, पहले इंसान भेजे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, उनका जो दीन था वो इस्लाम था। और इस्लाम के आखिरी पैगंबर जो आए हैं वो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं। हज़रत आदम से लेकर के हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी नबी, ऋषि मुनि, जिन्हें आप हिंदी ज़बान में कह सकते हैं ऋषि मुनि, उर्दू में हम कहते हैं पैगंबर, फ़ारसी में पैगंबर और अरबी ज़बान में हम कहते हैं नबी, रसूल, जितने भी ये लोग आए हैं, ये तमाम के तमाम इस्लाम ही का पैगाम लेके आए हैं और वो तमाम इस्लाम के पैगाम्बर हैं। इसलिए इस्लाम तो शुरू से आखिर तलक एक ही दीन है, एक ही था, एक ही है और एक ही रहेगा, और वो अमन का दीन है, वो सलामती का दीन है। इसका नाम ही इस्लाम इसीलिए है कि वो सलामती का दीन है। और इस्लाम में जिन दरिंदा जहन लोगों को इस्लाम में वहशत और दहशत दिखती है कि वहशी इस्लाम नहीं चाहिए, उन दरिंदा जहन लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि अगर तुम्हें इल्म और कुछ ना हो तो कम से कम किसी वक्त जो है लुग़त उठा के देख लेना, लफ्ज़ इस्लाम के माना पढ़ लेना, और इस्लाम के माना में जितनी आयतें कुरान में आई हैं उनके माना पर गौर कर लेना। इस्लाम का मकसद ही इंसानियत को रहम और तरहुम और इंसानियत की तामीर, इंसानियत की खिदमत, इंसानियत की भलाई और इंसानियत की फ़ायदे के लिए ही ये दीन आया है। और मैंने जैसा पहले कहा, शुरू से लेकर के अब तलक हर नबी, हर पैगंबर वो सिर्फ और सिर्फ इस्लाम लेके आया है। हमने उनके नाम भले ही दे लिए हों कि साहब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो यहूदी उनके मानने वाले हैं, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो ईसाई उनके मानने वाले, वो ईसाई इसलिए हम निस्बत करते हैं कि जैसे हम मुसलमानों को बहुत से लोग, अंग्रेज़ों ने कहा मोमडन, मोहम्मद मोहम्मदी भी कहा, उर्दू वालों ने उसको उस ज़माने में मोहम्मदी कहा और अंग्रेज़ों ने मोमडन कहा। आज भी कहते हैं बाज़ लोग, अंग्रेज़ी कल्चर वाले लोग आज भी मोमडन कहते हैं। तो ऐसे ही हम उनको कहते हैं कि साहब वो यहूदी हैं या ज्यूज़ हैं, या हम इनको कहते हैं ये ईसाई हैं, वो कहते हैं वो हिंदू। हिंदू नाम का कोई धर्म इस धरती पर आज तक आया नहीं है। ये पूरा एक पाखंड है जो आरएसएस ने चला रखा है कि हिंदू हिंदू कोई धर्म नहीं है, बल्कि हिंदू लफ्ज़ जो है वो हिंदुस्तान के रहने वाले बाशिंदों के लिए ईरानियों ने सबसे पहले ये टर्म इस्तेमाल की, क्योंकि हिंदू हिंदुस्तान कहते थे उस ज़माने में, तो हिंदुस्तान के रहने वालों को हिंदू। तो
रहमान साहब, जिस तरह से एक चीज़ जो इसमें कही गई, भारतीय इस्लाम, ये इस्तिलाह पहली बार नहीं है नसरुद्दीन शाह ने कही हो, कुछ लोग अपने भी इस तरह की चीज़ कहते नज़र आते हैं। भारतीय इस्लाम क्या है?
भारतीय इस्लाम नाम की का कोई मज़हब, कोई दीन, सिर्फ चौदह सौ साल की तारीख़ में नहीं कह रहा हूँ मैं, पूरी तारीख़ में कोई तारीख़ तो है नहीं। हम हिंदुस्तान में जो आसमानी मज़ाहिब में कुछ जो इम्कान समझा जाता है, बाद मुहक्किकीन का ख़याल है, जैसे मौलाना शम्स नवेद उस्मानी ने एक ज़माने में रिसर्च किया था वैदों पे, और उन्होंने एक किताब भी लिखी थी कि अगर अब भी ना जागे तो, ये उन्वान है उनकी किताब का। तो और इस तरह के दूसरे मुहक्किक, हज़रत मिर्ज़ा मज़हर जाने जाना देहलवी थे, उन्होंने भी कुछ इस तरह का जो है वो ज़ाहिर किया है इम्कान कि शायद श्री कृष्ण जी अगर अपने ज़माने में रहे हों तो शायद हो सकता है उस ज़माने के वो अपने पैगंबर रहे हों, शायद में है बात, कोई तहकीक ही नहीं। और जिस मामले में तहकीक हमें नहीं है तो इस्लाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें उसमें ये फरमाया कि उसमें खामोशी अख्तियार करो, ना उसकी नकीर करो यानी उसका इनकार भी ना करो और उसका इकरार भी ना करो, खामोशी अख्तियार करो, इसलिए कि हमें उसकी तहकीक नहीं है। जब तक किसी चीज़ का तहकीकी सबूत हमारे पास ना हो हम उसको यस नो नहीं कर सकते। एक बात। दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहता हूँ कि जैसे मैंने जहाँ जिक्र किया कि वेदों के बारे में बाज़ लोगों का कहना कि हो सकता है कि इनमें चूँकि तालीमात जो हैं वो इस तरह की लगती हैं कि जैसे आसमानी किताबों में तालीमात या मज़ाहिब में आई हैं तो वेदों में कुछ उस तरह की, हालांकि उसमें बहुत सी चीज़ मिलाई हुई है, बाद में लोगों ने मिक्स की हैं, तो तब्दील करते रहते हैं। जिस तरह से लोग यहूदियों ने भी अपनी किताब में तब्दील की, जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला ने जो किताब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरेत अता फ़रमाई थी उसमें इन्होंने जो है तब्दीली कर ली है बहुत सी चीज़ों की।
तौरात ज़बूर वगैरह में तब्दीली हुई,
ईसाइयों के लिए अल्लाह ताला ने जो इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दी थी उन्होंने उसमें तब्दीलियाँ कर रखी हैं अपनी मन मुवाफ़िक़, जो है जहाँ जैसी सहूलत सुविधा देखी उसको ऐसा बदल लिया। तो इसी तरह से जो है यहाँ इन्होंने वैदिक वेदों में भी इसी तरह तब्दीलियाँ बहुत सारी कर रखी हैं। यहाँ तो हर दस कदम पे एक मज़हब अलग बन जाता है, धर्म हर आदमी का एक धर्म अलग है। तो इस तरह से जो है ये लोग शायद ये समझते हैं कि इसी तरह से हिंदुस्तान के मुसलमान इस्लाम को भी कर लें, लेकिन भाई अल्लाह का शुक्र है कि ये साढ़े चौदह सौ साल की जो तारीख़ है, चौदह सौ सैंतालीस पैंतालीस साल की, अल्लाह का एहसान है कि आज तलक ना तो कुरान का एक लफ्ज़ या एक हर्फ तो अलग चीज़ है, आज तलक उसकी एक मात्रा जिसे हिंदी में कहते हैं और अरबी में हम कहते हैं कि ज़बर, उर्दू में ज़बर ज़ेर पेश कहते हैं और अरबी में एराब कहते हैं, तो वो एक ज़बर या ज़ेर पेश या एक नुक्ता उसका अल्लाह का शुक्र है आज तक तब्दील नहीं हुआ।
ज़बरदस्त।
जैसा आया था अल्लाह के रसूल पर वैसा है और इंशाअल्लाह क़यामत तलक जब तलक ये दुनिया रहेगी वो भी वैसा ही रहेगा। तो यहाँ तो तब्दीली का कोई मतलब नहीं बनता। रह गई बात यह कि लोग अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक इस्लाम के नाम पर कुछ चीज़ों को गढ़ कर के कहें कि साहब ये इस्लाम है, तो अल्लाह ताला को ऐसे मुसलमानों की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह ताला ने कुरान में बिल्कुल क्लियर कर दिया कि ये ये डिमांड्स हैं, ये ये पैमाने हैं, इन पैमानों पर जो आदमी खरा उतरेगा वो मुसलमान है। और मैं आपको अभी व्याख्या करूंगा उसकी एक आयत के हवाले से। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी व्याख्या कर दी है। और बाज़ मौके पर आज चूँकि नसीरुद्दीन शाह ने जो वहशत और दहशत की बात करी और हमारा गोदी मीडिया भी चिल्ला रहा है, तो इस तरह से तो एक वाक़या था ऐसा ही कि एक चोर चोरी करते हुए पकड़े गए थे, हाथ काटने की बात थी, चूँकि सज़ा जो है वो चोर की हाथ काटना है। तो कुछ नरम दिल लोग तो होते हैं, नरम दिल अल्लाह के रसूल से ज़्यादा कौन होगा दुनिया में भाई।
जिनकी गवाही अल्लाह दे और जिनको अल्लाह ने जो है कुरान में कहा कि तुम इनके, बार बार कहा, कई जगह कहा कि तुम इनके गम में अपनी हड्डियों को पिघला लोगे क्या? तुम्हारा काम तो जो है इनको पैगाम पहुंचाना था, आपने पहुंचा दिया, अब इनके गम में अपनी हड्डियों को मत पिघलाओ। तो वो तो इस कदर रहम दिल थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो इंसानियत पर, इंसानों पर इतने रहम दिल थे कि जो लोग दुश्मन हैं उनके लिए घुले जा रहे थे। लेकिन यहाँ जो है कुछ लोग उस हवाले से गए थे, तो एक मौके पे जब ऐसी बात आई तो किसी ने सिफारिश की कि साहब ये तो ऐसा है या बहुत शरीफ आदमी है या बहुत अच्छा है, गलती हो गई या बहुत फला है इसके बड़े। तो हुजूर को गुस्सा आया और कहा कि अल्लाह की हुदूद में तुम लोग जो है दखल देना चाहते हो, याद रखो अगर मेरी बेटी फातिमा भी इसकी जगह होती और उसने चोरी की होती तो उसका भी हाथ काटा जाता, क्योंकि ये कवानीन अल्लाह के बनाए हुए हैं, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बनाए हुए कवानीन नहीं है, या इन मौलवियों के बनाए हुए कानून नहीं है जिनको लोग मौलवियों के कंधे पे बंदूक रख करके जो लोग इनकार करते हैं, कुरान का इनकार करते हैं, इस्लाम का इनकार करते हैं, कुफ्र करते हैं, वो नाम ले देते हैं मौलवी का कि मौलवियों ने कर रखा। माफ़ करना, आज के दौर में जो इस तरह के ये लोग हैं, ये लोग मौलवी का नाम लेकर के कुरान का इनकार करते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम का इनकार करते हैं, अल्लाह के हुक्मों का इनकार करते हैं, और ये बिल्कुल सीधा सीधा कुफ्र है। और सीधी सी बात यह है कि मौलवी ना तो किसी को लाठी लेके मारने जाएगा और ना अल्लाह के रसूल किसी को लाठी लेके मारने गए। सीधी बात यह है कि जो आदमी अल्लाह के बनाए हुए इस्लाम के ज़ाब्तों पर अमल करेगा वो मुसलमानों के और मुसलमानियत के दायरे में आएगा, वो मुसलमान कहलाएगा, और जो उससे आउट होकर के जाएगा और उसकी बगावत करेगा और उसके ख़िलाफ़ कहेगा कि नहीं ऐसा होना चाहिए, तो उस वो ना तो मुसलमान है और ना ऐसे मुसलमानों की अल्लाह को ज़रूरत है। और एक बात मैं जो कहा था, मैंने आपसे कहा था कि मैं एक आयत के हवाले से बात कहूँगा, और इस बात की बिल्कुल खुली दलील ये है कि अल्लाह ने एक जगह तो कुरान में कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनुदखुलू फ़िस्सिल्मी वल काफ़ा, मुसलमानों ईमान में पूरे पूरे इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। ये नहीं कि एक बात तो इस्लाम की मान ले कि सब जुमा तो मैं पढ़ लूँगा, लेकिन साहब वो जो है ये मुझे इस्लाम का कानून नहीं चाहिए, या मैं तो हिंदुस्तान का कानून, हिंदुस्तान का इस्लाम चाहता हूँ। हिंदुस्तान का कोई इस्लाम नहीं है, पाकिस्तान का कोई इस्लाम नहीं है, सऊदी अरब का कोई इस्लाम नहीं है, ईरान का कोई इस्लाम नहीं है। इस्लाम सिर्फ एक है और वो अल्लाह का इस्लाम है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी पैगंबर हैं, हमारे पास जो इस्लाम आया है वो उनका लाया हुआ, उनका दिया हुआ इस्लाम जो वो छोड़ के गए हमें, वही इस्लाम था, वही इस्लाम है और वही इस्लाम रहेगा। अब बीच में जो है कितने पागल दीवाने अहमक उल्लू वहशी दरिंदे जो भौंकना है भौंकते रहें, इंशाअल्लाह ताला इस्लाम का किसी से इनसे कुछ नहीं बिगड़ना।
मुसलमानों के साथ इनकी धींगा मुश्ती है असल। आरएसएस वाले जो दंगाई और आतंकी टोले हैं, उनका टारगेट है असल में मुसलमान, और वो ये चाहते हैं मुसलमानों को कि वो इस्लाम को छोड़ करके हमारे जैसे मुशरिक बने, हजार भगवानों को माने, एक खुदा को छोड़ के हजार भगवानों का इकरार करें कि ये भी भगवान, वो भी भगवान, ये भी नहीं हो सकता। अल्लाह एक है, जो आदमी एक अल्लाह को मानेगा वो मुसलमान कहलाएगा। जो अल्लाह के साथ, अल्लाह सिर्फ यही नहीं कि अल्लाह कहीं है, बल्कि जो आदमी अल्लाह के अख्तियारात और उसकी ताकत और उसकी पावर्स में भी किसी को शरीक करेगा, चाहे वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को करे, वो भी मुशरिक। अल्लाह की सिफात, अल्लाह के अख्तियारात और अल्लाह की ज़ात, उसमें अल्लाह ताला को किसी का कोई ज़रा सा शाइबा भी शिरक का कबूल नहीं है। अल्लाह ताला उसकी की सज़ा सीधे जहन्नम है। एक तो बात वो। दूसरा, जो आदमी फिर इसरार करे अल्लाह के हुक्मों के ख़िलाफ़, वो कुफ्र करता है। कोई आदमी कहे कि मैं नमाज नहीं, जी नमाज तो दिल की है मियाँ, क्या है, मैंने तो बस ठीक है, मैं अल्लाह को मानता हूँ, रसूल को मानता हूँ, मियाँ ये तो मुल्लाओं ने बना रखा, तो मुल्लाओं के नाम पे वो कुफ्र कर रहा है। ऐसी बहुत सी चीज़ें, बहुत से लोग कहते हैं कुर्बानी का मैं क्यों करूँ, बहुत से लोग कहते हैं ज़कात का काहे को दूँ। अब वही नसरुद्दीन शाह, मैंने एक वो लिखा भी था, शायद आपने देखा ना हो या देखा हो, मैंने कहा था कि वो जो कहते हैं कि साहब वो हमें तो इस्लाम में आ, क्या चाहिए, क्या लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, रिफॉर्म, रिफॉर्म चाहिए। तो मैं पूछना चाहता हूँ भैया, काहे का रिफॉर्म चाहते हो तुम? नमाज ख़त्म करना चाहते हो इस्लाम से, रोज़े ख़त्म करना चाहते हो, ज़कात ख़त्म करना चाहते हो, एक अल्लाह के साथ पचास को मनवाना चाहते हो, क्लब को जायज़ करवाना चाहते हो, जिना जिस तरह से तुम वहाँ फिल्म इंडस्ट्री में करते घूमते हो और तुम्हारी औलादें करती घूमती हैं और उस पर कोई मनाही नहीं, कोई पाबंदी नहीं, उस तरह का इस्लाम चाहते हो। माफ़ करना, इस्लाम जो है हरगिज़ हरगिज़ उसकी इजाज़त नहीं दे सकता। इस तरह की बेहुदा ये जानवरों वाली सिफत हैं। इस तरह जानवर एक दूसरे पर चढ़े घूमते हैं सर बरसर आम, जिस तरह तुम लोग जो है जानवरों की तरह, जिस तरह कुत्ते बिल्ली बकरे बकरी सड़क पे जो एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाते हैं, वैसे तुम लोगों ने अपनी ज़िंदगी का कल्चर बनाया हुआ है। ये इस्लाम कभी किसी को अलाउ नहीं कर सकता। हिंदुस्तान का, पाकिस्तान का, सऊदी अरब का, ईरान का कोई इस्लाम नहीं है। इस्लाम एक ही इस्लाम है और वही इस्लाम रहेगा और वही था और इंशाअल्लाह वही रहेगा क़यामत की सुबह तक।
शुक्रिया अब्दुर्रहमान साहब हमसे बात करने के लिए। AbdurrehmanAbid साहब ने जिस तरह से पूरा इसका पोस्टमार्टम किया, जो बयान दिया गया है नसरुद्दीन शाह के ज़रिए, और पूरी तरह से ये स्पष्ट करने की कोशिश की कि इस्लाम पूरी दुनिया का एक है, भारतीय इस्लाम नाम की कोई चिड़िया नहीं है। बिना वजह इस तरह की चीज़ें, इस तरह की इस्तिलाह लोगों के ज़रिए लाई जाती हैं और ये कहीं ना कहीं एक फितनीयत है। दिल्ली से कैमरा पर्सन फैज़ी के साथ न्यूज़ मैक्स के लिए शकील अहमद।
सभी अहम खबरों के लिए न्यूज़ एमएक्स को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन को जरूर दबाएं। लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें।